हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? जी फ्रेंड्स, आज हम ADVERB पढ़ेंगे। What is ADVERB? तो चलते हैं इसकी डेफिनेशन की तरफ। An adverb is a word that modifies a verb, adjective और एन अदर ADVERB. यानी कि यहाँ हमने ये देखा कि ADVERB जो है वो मॉडिफाई करता है एक वर्ब को, एडजेक्टिव को और एन अदर ADVERB को। इससे पहले हमने एडजेक्टिव के बारे में पढ़ा था कि एडजेक्टिव जो है वो मॉडिफाई करता है नाउन को, यानी कि वो हमें नाउन के बारे में बताता है कि नाउन जो है वो कैसा है। वर्ब जो है वो आप सब जानते हैं, वर्ब जो है वो किसी भी एक्शन को कहते हैं और ADVERB के बारे में तो आज हम पढ़ रहे हैं, इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह इसके कॉन्सेप्ट जो है वो आपको क्लियर हो जाएगा। Adverb tells us more about verb, adjective, adverb. Adverb जो है वो हमें और भी ज़्यादा बताता है, मज़ीद इंफॉर्मेशन देता है about verb, adjective and adverb. Example के ज़रिए इसको समझते हैं। अली रन्स, अली भागता है। इसमें जो अली है वो सब्जेक्ट है और जो वर्ब है वो है रन्स। अली भागता है। और, और उसके बाद अब देखें example number two. Example number two में लिखा हुआ है अली रन्स स्विफ्टली। इसमें भी हम पहले की तरह देखें, ये बिल्कुल फर्स्ट सेंटेंस की तरह ही है, इसमें सिर्फ एक चीज़ का एडिशन है और वो है स्विफ्टली। अली सब्जेक्ट जैसे एग्जाम्पल नंबर एक में था, और, अ, रन्स जो है वो वर्ब, और स्विफ्टली क्या है, स्विफ्टली यहाँ ADVERB है। अब आप यहाँ देख सकते हैं अली भागता है, बात ख़त्म हो गई, लेकिन हमें मज़ीद इन्फॉर्मेशन मिली है अली के भागने के बारे में, और वो हमें किसने दी है, वो हमें स्विफ्टली ने दी है। और स्विफ्टली ने हमें बताया है कि अली जो है वो तेज़ी से भागता है। इस तरह से जो हमने पहले भी इस बात को पढ़ा कि जो ADVERB होते हैं वो हमें, अ, वर्ब के बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन देते हैं, वर्ब को मज़ीद मॉडिफाई करते हैं। फिर उसके बाद आप ये देखें एडवर्ब्स आंसर देते हैं कुछ चीज़ों का, किन क्वेश्चंस को वो आंसर करते हैं। इसी तरह से हमने जब एडजेक्टिव को पढ़ा था तब भी कुछ कीवर्ड्स मैंने आप लोगों को बताए थे कि वो भी एडजेक्टिव जो है वो भी कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको वो आंसर करता है। इसी तरह से ADVERB है जो कि कुछ क्वेश्चंस के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। अब वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं, मतलब कि अगर एक सेंटेंस है उसमें ADVERB का यूज़ हुआ हुआ है, आपको नहीं पता चल रहा कि ADVERB क्या कहाँ है, तो फिर आप इन क्वेश्चंस के ज़रिए उनको याद कर सकते हैं। वो क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं, हाउ, वो क्वेश्चंस हैं how, when, where, how often, to what extent. First में देखें हाउ को आंसर वो कैसे करता है। How she writes, वो कैसे लिखती है। She writes nicely, वो बहुत ही उम्दा लिखती है। अब यहाँ हाउ को आंसर कर रहा है नाइसली। आपको मैंने पहले भी बताया कि जो एडवर्ब्स होते हैं वो वर्ब को मॉडिफाई करते हैं, उसके बारे में मज़ीद बताते हैं। She writes तक हम बात ख़त्म कर सकते थे कि she writes वो लिखती है, लेकिन हमने उसमें नाइसली लगाया और नाइसली ने हमें बताया कि वो उम्दा लिखती है, उसके लिखने के बारे में हमें बहुत ज़्यादा और इन्फॉर्मेशन दी है। फिर उसके बाद देखिए when do you get up, I get up early in the morning, मैं सुबह सवेरे उठता हूँ। तो इसमें व्हेन को आंसर किसने किया? अर्ली ने। तो यहाँ पे नाइस ADVERB है और यहाँ पे अर्ली ADVERB है। आगे देखें where where is it dark अंधेरा कहाँ है? It is dark everywhere तो वेयर को आंसर किसने किया है? एवरीवेयर ने। हाउ को आंसर किया है नाइसली ने। वेन को आंसर किया है अर्ली ने। वेयर को आंसर किया है एवरीवेयर ने। अब देखिए how often कितनी बार डू यू विजिट स्कूल आप स्कूल जाते हैं। आई विजिट स्कूल डेली मैं रोज़ाना स्कूल जाता हूँ। To what extent how much किस लेवल का काम है? क्या डिग्री है? To what extent are you happy आप कितने खुश हैं? I am very happy मैं बहुत खुश हूँ। तो अब इसमें आप देख सकते हैं कौन कौन से ADVERB हैं? Nicely early everywhere daily and very ये सारे एडवर्ब्स हैं। और ADVERB जो है वो कौन से क्वेश्चंस को आंसर करता है? How when where how often to what extent ये जितने भी क्वेश्चन वर्ड्स हैं, इन सबको आप लोगों को अपने फिंगर टिप्स पे याद रखना है। अब हम इसको बारी बारी देखते हैं कि किस तरह से। हमने इधर डेफिनेशन इधर देखा था कि ADVERB जो है सॉरी इसकी जब हमने यहाँ पे ये देखा ADVERB की डेफिनेशन में कि ADVERB किस किस को मॉडिफाई करता है वर्ब को एडजेक्टिव को ADVERB को। अब ये तीन बातें जो हैं वो आज हमने इस वीडियो में एक्सप्लेन करनी है कि वर्ब एडजेक्टिव और ADVERB को वो किस तरह से मॉडिफाई करता है। पहले आ जाता है ADVERB मॉडिफाइंग वर्ब कैसे ADVERB जो है वो वर्ब को मॉडिफाई करता है? The puppy is playing happily in the puddle puddle अब यहाँ देखें जो प्लेइंग है, ये वर्ब है। प्लेइंग ब्लैक में जो लिखा हुआ है ब्लैक कलर में जो लिखा हुआ है playing this is our verb और उसके बाद आप देखें हैप्पीली हैप्पीली खुशी से। अब इसमें हम बात को ऐसे भी ख़त्म कर सकते थे the puppy is playing in the puddle puppy जो है वो कीचड़ में खेल रहा है, लेकिन उसमें जो हमने हैप्पीली ऐड किया है, ये ADVERB है जो हमें बता रहा है वो किस तरह से खेल रहा है। हाउ हाउ को आंसर कर रहा है। ये जो यहाँ जो हम एग्जाम्पल देख रहे हैं, यहाँ हमारे पास जो ADVERB है वो हाउ को आंसर कर रहा है। How how the puppy is playing happily तो प्लेइंग यहाँ पे वर्ब है और हैप्पीली यहाँ ADVERB है। अब यहाँ हमने ये देखा कि ADVERB जो है वो वर्ब को किस तरह से मॉडिफाई करता है और ये वाला जो, जब ADVERB जो है वो वर्ब को मॉडिफाई करेगा तो वो हमेशा वर्ब के बाद आएगा। आगे एक और एग्जाम्पल है इसकी the the cat ran quickly यहाँ भी भी आप देख सकते हैं कि रैन जो है वो वर्ब है द कैट रैन बिल्ली भागी। अब यहाँ पे बात ख़त्म हो रही है, लेकिन हमने ये बताना है कि वो कैसे भागी तो हमने उसके लिए क्विकली लगाया, बिल्ली तेज़ भागी तो क्विकली यहाँ पे ADVERB है। यहाँ भी आप देख सकते हैं कि ADVERB जो है वो वर्ब के बाद आ रहा है। फिर आप देखें ADVERB मॉडिफाइंग एडजेक्टिव ADVERB जो है वो एडजेक्टिव को किस तरह से मॉडिफाई करता है? उसकी एग्जांपल देखें, सारा कुकड खारा, सारा ने पकाया डिलीशियस फ़ूड मज़ेदार खाना पकाया उसने, ठीक है? अब उसमें आप देखें डिलीशियस जो है वो एडजेक्टिव है। फ़ूड नाउन है ना? फ़ूड नाउन है, डिलीशियस एडजेक्टिव है तो फिर यहाँ पे एक्सेप्शनली क्या है? एक्सेप्शनली यहाँ पे ADVERB है जो कि एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रहा है। इससे पहले हमने देखा था द कैट रैन क्विकली, बिल्ली तेज़ी से भागी, उसमें क्विकली जो है वो रैन वर्ब को मॉडिफाई कर रहा था और यहाँ पे जो है वो सारा कुक्ड डिलीशियस फ़ूड, सारा ने मज़ेदार खाना पकाया और उसमें जब हमने एक्सेप्शनली लगा दिया तो एक्सेप्शनली जो है वो डिलीशियस को यहाँ पे मॉडिफाई कर रहा है और ये एडजेक्टिव से पहले आता है। डिलीशियस फ़ूड में डिलीशियस जो है वो एडजेक्टिव है, डिलीशियस एडजेक्टिव है और उसको मॉडिफाई क्या कर रहा है? एक्सेप्शनली, यानी कि बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार खाना पकाया उसने। तो एक्सेप्शनली यहाँ पे ADVERB है जो कि मॉडिफाई कर रहा है एडजेक्टिव को और ये हमें इसकी डिग्री बता रहा है, मतलब कितना मज़ेदार खाना पकाया, एक्सेप्शनली डिलीशियस खाना पकाया। फिर उसके बाद देखें she he is never bored, वो कभी भी जो है वो बोर नहीं हुआ। यहाँ पे बोर्ड एडजेक्टिव है और जो नेवर है वो कभी भी नहीं, नेवर ADVERB है। यहाँ पे नेवर ADVERB है जो मॉडिफाई कर रहा है एडजेक्टिव को और वो एडजेक्टिव क्या है? बोर्ड। और ये हमें टाइम बता रहा है, नेवर मतलब कब बोर होता है वो, नेवर बोर्ड, वो कभी भी बोर्ड नहीं होता है। तो इस तरह से जो ADVERB हमें एडजेक्टिव के बारे में मज़ीद इंफॉर्मेशन देंगे, एडजेक्टिव को मॉडिफाई करेंगे, वो हमारे ADVERB जो हैं वो मोस्टली एडजेक्टिव से पहले आते हैं। एडजेक्टिव के साथ नाउन होता है। ये देखें, ये एडजेक्ट यहाँ पे जो है वो डिलीशियस एडजेक्टिव है, फूड नाउन है, और जो एक्सेप्शनली है वो यहाँ पे ADVERB है जो कि डिलीशियस को मॉडिफाई कर रहा है। इसी तरह से नेवर पहले आया, बोर्ड एडजेक्टिव है जो कि बाद में आया। फिर उसके बाद देखें adverb modifying adverb, adverb adverb को ही किस तरह से मॉडिफाई करेगा। एग्जाम्पल देखें, रज़ा रन्स फास्ट, रज़ा तेज़ भागता है। अब यहाँ देखें हम इसको सिंपली ये भी तो कह सकते हैं, यहाँ रन्स, सॉरी, यहाँ पे आप देख सकते हैं रज़ा जो है वो सब्जेक्ट है, रन्स यहाँ पे वर्ब है और जो फास्ट है वो यहाँ पे एडजेक्टिव है, ADVERB है, सॉरी। जो वर्ड हमें वर्ब के बारे में मज़ीद इंफॉर्मेशन देगा, जो वर्ब को मॉडिफाई करेगा, वो ADVERB होता है। तो यहाँ रज़ा जो है वो नाउन है, सब्जेक्ट है, रन्स यहाँ वर्ब है। अली भागा, कैसे भागा? फास्ट। तो यहाँ पे जो है वो ये हाउ को आंसर कर रहा है। हमने कहा था ना कि ये कुछ क्वेश्चंस को आंसर करते हैं, तो यहाँ ये हाउ को आंसर कर रहा है। How Raza Run, how does Raza run, Raza runs fast. तो ये यहाँ जो है वो हाउ को आंसर कर रहा है, ये ADVERB है, रज़ा रन्स फास्ट। अब हमने यहाँ पे वेरी भी लगा लिया, वेरी फास्ट बहुत तेज़ भागा, एक तो वो तेज़ भागा, रज़ा रन्स फास्ट, रज़ा तेज़ भागता है। दूसरा हमने ये कह दिया रज़ा रन्स वेरी फास्ट, रज़ा बहुत ही तेज़ भागता है। तो फिर रन्स यहाँ पे वर्ब है, फास्ट यहाँ ADVERB है, जो हमें बता रहा है कैसे कोई काम हुआ, कैसे हुआ, फास्ट हुआ, तेज़ हुआ। फिर वेरी भी एक और ADVERB है जो कि हमें बता रहा है टू what degree, कितना अच्छा वो काम हुआ, कितना तेज़ वो काम हुआ, वेरी फास्ट, बहुत तेज़ भागा। इस तरह से हमने ये देखा यहाँ पे कि कैसे ADVERB जो है वो मॉडिफाई कर रहा है ADVERB को, और किस तरह से ADVERB मॉडिफाई कर रहा है एडजेक्टिव को, और कैसे ADVERB मॉडिफाई करता है वर्ब को। Hope you have understood the concept. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। Till then take care.